लड़की नहीं है लड़का है जोती कुमार उसको मैंने रिक्वेस्ट किया कि भाया प्लीज आप मेरे हस्बेन की मदद कर दीजे रात में ये लोग रुकने नहीं दे रहे हैं मुझे अपने पास इस इनके पास उसने बोला ठीक है जरूर मदद करूगा ये कहके और मैं अपन सब्सक्राइब कर दो दो दिन वेट करते करते दस तिन तक रिपोर्ट नहीं आया फिर हमने नोईडा के एक डॉक्टर है उनसे कंसल्ट किया वीडियो कंसल्टेशन से उन्होंने बोला कि सिटी चेस्ट करवाना है हम लोग भागलपुर गए और सिटी चेस्ट करवाए तो उसमें उनका इंफेक्शन आया 60% लंग्स उनका उसमें इंफेक्टेट था डामें नहीं था इंफेक्टेट था बस माई की लंग्स का हर चीज पॉटिक था सारा चीज नाक का गले का सब कूछ नॉर्मल था उसमें रिपोर्ट में था फिर हम लोग नेक्स डे ग्लोकल हॉस्पिटल है भागलपुर में ग्लोकल हॉस्पिटल लेके आए, वहाँ पर आड्मिट कर आए हमने आइसिऊ में, मेरी मदर की भी तब्यत खराग थी, मेरी मम्मी और मेरी हस्बेंट, दोनों एक साथ आड्मिट हुए, वहाँ पर इतनी ला कि दवाई तक नहीं देना चाहता था पेसेंट मेरी मदर टचुड बेटर कंडिशन में थी थोड़ी मेरे हस्बेंट बोल भी नहीं पा रहे थे उस समय तक इशारे से पानी कहा से बताते थे लेगिन को पानी नहीं पिलाता था सर वह मुझे हार के फोन करते थे कि पानी पिला को पिला है डॉकतर नहीं वहां सज़ेस्ट किया मेरे दो दो पेसेंट थे वहां हमने बहुत मुष़् किल से अरेंज किया जब वो इंजेक्शन मिला तो एक दिन रात को जratic देने लगें हौफ हैंजेक्शन फ्लोर पर गिरा दिया उन्होंने अपने कहा कि इतना महंगा इं कि उन्होंने दो तीन बार पॉटी किया था उप यूरिन पास किया था कोई क्लीन करने नहीं आ रहा थार छे घंटे से वो उती गंधगी पर अपर हुए थे उन्होंने एक compounder था वहाँ पे, local, local hospital भागलपूर जोती कुमार, compounder है वहाँ का, मतलब जो attendance होते हैं न, वो है, लड़की नहीं है, लड़का है जोती कुमार, उसको मैंने request किया, कि भाया प्लीज आप मेरे husband की मदद कर दीजे, रात में ये लोग रुकने नहीं दे रहे हैं, मुझे मेरे दुपट्टा खीचाया बहुत जोर से, मैंने सोचा क्या हो रहा है, जब मैंने पीवे पीछे मूरी तो मेरे कमर पे उस आदमी का हाथ था और मेरे दुपट्टा वो जोती कुमार खीच रहा था, मेरे माँ पीछे से चिलाई, मेरे हस्बिन ऐसे होने लगे पूरा पसी अब जब मैंने उस आदमी को देखा ना, तो मुस्कुरा रहा था, मैंने ऐसे तुपट्टा खीचा, और मैं कुछ नहीं बोल भाई डर से, कि मेरे हस्बिन यहां पे है, मेरे माँ यहां पे है, यह लोग कुछ कड़ देगा, इस डर से मैं कुछ नहीं, बाहर निकली, मैं ब जल्दी आईए, यह मर जाएंगे, कोई नहीं आया, और अंकल ने दम तोर दिया, ऐसे तीन-चार लोग उस दो-तीन दिन के अंदर दम तो रहे हैं, बिना केर के, बिना नर्स के आए, शारी नर्स टेबल कुरती लगा के सो जाती थी, कहती थी, पागल हो गए है, हम ही अब मढ़ जाएंगे, इस कोरोना के चकर में, तो क्यों जो आप कर रहे हो, छोड़ दो बगल वाले बेड़ पे, चार लोग, छे से साथ घंटे में, चार लोग खतम हुए, क्यों खतम हुए, वो नर्स को बुला रहे थे, सिस्टर आजाओ, दिक्कत हो रही है, और सिस्टर नहीं आती थी, एक अंकल तो बुलाते बुलाते, वो लटके गिर गए, पूरा सर परसों, परसों, सुनिये मेरी बात, पहले पूरे कहानी मेरी सुनिये, मेरी बहन पाँच बार च्छे बर गई है, बुलाने डॉक्टर को माया गंज में, तो डॉक्टर क्या कह रहे है, यहां रात में भी सोने नहीं दोगे, जब हमने देखा जा के सर, तो लाइट औफ इमर मेरी मूवी देख रहे हैं और सो रहे हैं, और दर्वाजा तक नहीं खोला सर, मेरी हस्बिन की ऐसी हालत हो, जब मेरी दीदी बहुत जाके चिल आई, तब एक डॉक्टर आये वहां से, तो उन्होंने देखा क्या, कि मास्क, उन्होंने ऐसे मास्क लगा होता है न, उतमें ए आईसीजन की किलत का डर बैठ गया सर, शाथ भंटे बिन ऑक्सीजन के रहे सर, लड़ते रहे लड़ते रहे, फिर उस दिन इतना वो डर गये, वो बोले नहीं हमको कहीं बाहर लेके चलो, दिल्ली में सर, हमने बेट का किया, बहुत पता नहीं था दिल्ली में, कहीं भी पतना आए, यहां पर इनोंने कहा, आईसीजन में अटेंडेंट नहीं अलाओड है, नहीं जाओगे आप, मेरे हस्बन रोने लगे कि मेरी वाइप को बस भेज दो, वो रहे कि तो मैं ठीक हो जाओंगा, इन लोग उने नहीं अलाओ किया, सर, अज मैंने देखा, एम्बोले मेरे अठीक हमेंगे ना एक दोक्टर निकले है, मैंने बोला कि मेरे हस्बन अंटर से दोको सुषि जब आ रहे है सब को, मैंने कहा, वो बी लग वो बुला रहे है किसी को बाहर से, तो एक दोक्टर मुझे कहता है चोड़ीये ना व जोट नहीं है। से मेह सुछा Careनadım – से तब उन्होंने जबरदस्ती मुझे अंदर भेजा और 37 से 74 मैंने कर दिया 10 मिनट में मेरे बाबू का मेरे बाबू का अक्सिजन लेवल में बढ़ा दिया उसके बाद इन लोगों ने मुझे बोला मैंने बोला सर अटेंडेंट अलाओ हैं सारी के अटेंडेंट बैठे हुए तो एक डाक्टर ने मुझे बोला अटेंडेंट अलाओ में रहेंगे तो कैसे नाम चलेगा सब तो कोरोना से मिमार पढ रहे हैं हम लोग कितना देखे हम लोग क्या मर जाए खास्ते खास्ते सब को देखके बैठिये चुक्चा पर देखिये 15 तक सार एक टेबल पे एक लग हो रहा था यह बचेगा नहीं वो डॉक्टर सर तीन चार दिन बाद कहता है टचुड क्या कर दिया अपने इसके साथ यह तो एक दम ठीक हो गएगा जब का फाइट दिया आप दोनों ने मिलके मुझे क्या पता था कि मैं फाइट दे रही हूं और यह लोग मेरे बाबू को खतम कर देंगे इतना अप्सिजिन का कि लट सर मेरा बाबू डड़ गया बहुत जादा ऑक्सीजिन सिलिंडर देखता था और कहता था हां ओह बो खतम हो जाएगा बाबू देड़ घंटे के लिए और सप्लाई बंद रहता था बाद में हमें पता चलाँ यह लोग ब्लैक म क्या करते क्या करते हमें भी तो चाहिए था पर सो सुबह में हमारे पास एक ही सिलिंडर था पाइप लाइन बंद हो गया मेरे हस्बंड को पाइप लगा हुआ था उनको दो सिलिंडर से जाना था एक ही सिलिंडर था सिलिंडर मांगते मांगते कहीं नहीं मिला सर मेरे मेरा बाबु चला कि हमको छोड़के यहां पर राजिश्वर में डॉक्टर अखिलेश गंदे गंदे इसारे कर रहा था मुझे सर चलता था तो मुझसे सट के क्रॉस करता था सर मैं इग्नोर कर देती थी कि मेरा हसमें नहीं आपर बढ़ना कर बाबर होता चपल खोल कि मैं मारती सर एस इंसान को वहाँ पर माया गंग हॉस्पिटल में, डॉक्टर कोई भी डॉक्टर नहीं आता है, कोई सीनियर डॉक्टर नहीं जूनियर डॉक्टर नहीं और पेसेंट की सिर्फ एंट्री कर देते हैं, कि फेजियो थेरेपी किया गया, यह मेभावु नाक कर क्या करते हैं, कि फेजियो थेरेपी हो, पेसेंट को कुछ नहीं, मतलब CPAP पे पड़ा हूँ पेसेंट और उसको देखने के लिए 24 गंडे में कोई नर्स नहीं आती है, रूम बंद करके और सब सोते रहते हैं, दरवाजा ठप्ट काईगा तो चिला के बोलेगी, दूर भागो यहां से, को हम लोग अभी रात में नहीं आ सकते हैं, हम लोग क्या मरजा पेसेंट के लिए, कोई नहीं आता है, कोई नहीं आता है देखने के लिए किसी को, यह लोग अब किसको करें सर परसो तो मेरा बाबू गया है, अभी सबसे पहले तो मैं चाहती हूं कि सारे जगा ही, सबसे पहले तो मुझे कोई प्लाटफॉर्म मिलें जिस पर मैं यह बोल सकूं टीवे पर जाके, ताकि लोग बचें, अब जिसके साथ जो हो नहीं हो तो सेकेंड़ी है, हमारे जिसे जो लोग उसे पढ़े है ना जो यह छोड़के भूल जाते हैं कि पेसिंट का खयाल डॉक्टर्स रखेंगे, वो जहा के अपने पेसिंट का खयाल रखेंगे नहीं तो सब मर जाएंगे सर, सब मर जाएंगे, एक डाक्टर एक दिन आयर राजस्वर में कहते और यह बेट अभी तक नहीं खाली हुआ है, मतलब यह आदमी अभी तक नहीं मरा है, एक आदमी के बारे में, आप सोचो सरजरासा, मेरे हसमें को वेंडिलेटर पे नहीं रखा सर, वो शायद बच जाते, और जब मेरे मेरी एक फ्रेंड है डॉक्टर उसने बात की कि आपने वेंडिलेटर भी क्यों ने रखा, तो जूट कह रहे हैं कि फ्रामली वालों ने मना किया, जब कि हमसे को हमें कोई सजेशन नी दिया है कि वेंडिलेटर पे आप रख सकते हो, कुछ भी नहीं दर, वो बस वेट कर रहे थे कि यह बेट खाली हो